आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कच्चे आलू का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता, जो कि बहुत ही झटपट बन जाता है। आप बच्चों के लंच बॉक्स में इसे बना के दे सकते हैं और बहुत ही जल्दी बनता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है कच्चा आलू, इसे अच्छे से छील के धुल लेना है और इसको मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है और उसके बाद इसको पानी से धुल के निकाल लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने मोटा वाला ग्रेटर लिया है और इसी से मैंने इसे ग्रेट कर लिया है और पानी से साफ़ करके निकाल लिया है। तो यहाँ पे इसमें बाउल में डाल देंगे और उसके बाद इसमें अब हम डालेंगे कुछ प्याज, जैसे कि आधी प्याज मैंने ली है, बिल्कुल बारीक कट कर ली है। और यहाँ पे मैंने ली है हरी मिर्च और थोड़ा सा मैंने ली है कुटी हुई लाल मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे डालेंगे पिंच, दो पिंच के करीब मैंने हल्दी ली है और थोड़ा सा ज़ीरा लिया है। हल्दी बहुत ही हल्का सा लेना है, कलर के लिए मैंने लिया है, अगर आप चाहें तो नहीं भी डालें तो कोई ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इसमें डालेंगे गेहूं का आटा, तो मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है, आप जितना इसमें लगेगा उतना हम डाल देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से डालने के बाद इसमें डाला है मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसका अच्छे से हम बिल्कुल पतला घोल नहीं करेंगे, जितना कि ये मिक्स हो जाए ना उतना ही करेंगे, क्योंकि इसमें नमक भी डाल देंगे और थोड़ा सा डालेंगे इसमें चाट मसाला। तो चाट मसाले में भी नमक होता है, नमक ध्यान से डालिएगा। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है इसको, ये देख सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है, आप इसे पाँच मिनट दस मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है अगर आप इसे रेडी कर लेंगे तो। फटाफट से इसका घोल बना के आप इसको चार से पाँच मिनट में तवे पे ही आराम से हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं तवा मैंने गरम कर दिया है, देसी घी डाल दिया है और तवे पे इसको इस तरह से फैला देंगे। तो यहाँ पे देखिएगा बहुत पतला मैंने घोल नहीं रखा है, बस इस तरह से ध्यान रखिएगा और इसको अच्छे से साइड से हम बराबर कर लेंगे। तो यहाँ पे लगेगा दो से तीन मिनट, इसे कवर करके हम पकाएंगे। इसकी साइड को मैंने बराबर कर लिया है, कवर कर देते हैं, धीमी आंच करेंगे। इसमें अच्छे से ये क्रिस्पी भी हो जाएगा और अच्छे से ये पक भी जाएगा, क्योंकि आलू कच्चा है ना तो इसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और ऊपर से हम डाल देते हैं घी। इसको घी डालने के बाद ना नीचे की जो साइड है वो पक चुकी है, तो दो से तीन मिनट तक मैंने इसे पका लिया है धीमी आंच में। ये देख सकते हैं कलर कितना अच्छा सा आया है ना। तो इसकी साइड जो है ना उसे चेंज कर देते हैं और इसको फिर से ढक के दो मिनट के लिए कवर करके पकाएंगे। जैसे कि अच्छे से पक जाएगा तो उसे हम निकाल लेंगे। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में या चाय के टाइम पे भी बना सकते हैं या सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मैंने इसे बना के तैयार कर लिया है और इसको अब आप जैसे चाहें वैसे इसको कट कर सकते हैं। आप इसकी लेयर भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो इसको मैं इस तरह से कट कर लेती हूँ इस तरह से पीसेस में। तो मैंने चार पीसेस कर लिए हैं। बहुत ही झटपट से ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने इसे शेज़वान चटनी के साथ इसे सर्व किया है। आप चाहें तो इसे सॉस के साथ, अगर बच्चों को दे रहे हैं तो टोमेटो सॉस के साथ उन्हें बहुत पसंद आता है। तो मैं आपको यहाँ तोड़ के भी दिखा देती हूँ, अंदर से बिल्कुल अच्छे से ये पक चुका है, ऊपर से क्रिस्पी रहता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है और बनाना भी आसान है, झटपट से आप बना सकते हैं। बच्चों को दे सकते हैं, चाय के टाइम पे या सुबह के नाश्ते में बना के ले सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा ये healthy nashta बन के तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।